स्वागत है दोस्तों आपका कंफ्यूजन 9.2.11 में। दोस्तों बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के द्वारा नया एक एडवर्टाइजमेंट निकाला गया है, जिसका एडवर्टाइजमेंट 01/2020 है स्टेनो एएसआई के लिए। तो टोटल डिटेल आप देख सकते हैं और जो भी इस क्राइटेरिया को पूरा करते हैं वो कृपया करके इस फॉर्म को फिलअप कर दें और देखते हैं कि पूरा डिटेल इसमें क्या है। तो यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले बिहार पुलिस बल में वर्ष 2020 में आशु सहायक अवर निरीक्षक, इसको इंग्लिश में कहते हैं स्टेनो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु सूचना। ऑनलाइन आवेदन भरने की प्रक्रिया प्रारंभ होने की तिथि 4 मार्च 2020 और ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि है 30 मार्च 2020, यानी कि सोमवार तक। विज्ञापन संख्या है देख लीजिए यहाँ पे 01/2020 और इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है यहाँ पे। यहाँ पे से भी आप जाके इस एडवर्टाइजमेंट नंबर वाला को आप जो नोटिस आया होगा उसे आप डाउनलोड करके ये वाला पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे तो मैंने बता दिया कि 4 मार्च से शुरू हो रहा है। और देखिए इसका लिखित प्रतियोगिता परीक्षा कैसे किया जाएगा। तो यहाँ पे है लिखित प्रतियोगिता परीक्षा। इसके लिए आयोग द्वारा सभी अभ्यर्थियों के लिए लिखित प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित की जाएगी। लिखित परीक्षा में 2 प्रश्न पत्र होंगे। दोनों पत्र बहुविकल्पिक बहुविकल्पीय प्रश्नों पर आधारित होंगे। प्रथम प्रश्न पत्र 100 अंकों का सामान्य हिंदी के एमसीक्यू होंगे और जिसमें 30% मार्क्स लाना ही क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, मतलब आपको केवल इसमें क्वालिफाई करना है, इसका मेरिट में नहीं जुटेगा। वहीं पे द्वितीय प्रश्न पत्र में ये 200 अंकों का होगा, सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक मुद्दों से संबंधित 100 बहुविकल्पीय प्रश्न पर आधारित होगा, जिसके लिए परीक्षा की अवधि 2 घंटे की होगी। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 0.2 अंक काटा जाएगा और एक सही आंसर के लिए आपको 2 अंक दिया जाएगा। और जो लिखित परीक्षा होगा उसमें आपको 6 गुना ज़्यादा सफल अभ्यर्थी को सफल किया जाएगा। और यहाँ पे देखिए, अब उसके बाद देखिए एक पात्रता की जांच, ये वाला यहाँ पे इम्पोर्टेंट है, आप लोग देख लेंगे। लिखित परीक्षा में जो सफल अभ्यर्थी होंगे उनका श्रुति लेखन हिंदी एवं अंग्रेजी के टंकन की जांच के लिए निम्न परीक्षा ली जाएगी। पहला देखिए हिंदी श्रुति लेखन के लिए, तो हिंदी श्रुति लेखन की जांच 80 शब्द प्रति मिनट की गति से 5 मिनट तक लेखापन द्वारा किया जाएगा। यानी कि आप लोग का श्रुति, हिंदी श्रुति लेखन किया जाएगा और फिर टंकन जांच किया जाएगा। टंकन जांच में आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों रहेगा, न्यूनतम 30 शब्द प्रति मिनट के हिसाब से। तो जो भी हिंदी श्रुति लेखन का या फिर टंकन की जांच का जो भी कोर्स किए होंगे या फिर सीखे होंगे उनको ये देखना पड़ेगा। और अगर नहीं भी किए हैं तो अगर वो कर सकते हैं, उन्हें लगता है कि हम समय रहते कर सकते हैं, तो आप लोग कर लीजिए और फॉर्म भर फिलअप कर दीजिए, उसके बाद फिर कर लीजिएगा। कोई वैसे इसमें बताया नहीं गया है कि आपका उसके लिए कोर्स किया होना ज़रूरी है कि नहीं है, इसके लिए फ़िलहाल वैसा नहीं है। और, और नीचे एक बार देख लेते हैं, मेधा सूची यहाँ पे लिखा गया है, अंतिम रूप से सफल अभ्यर्थियों की मेधा सूची लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर आरक्षण कोटिवार तैयार की जाएगी। लिखित परीक्षा में दो या दो से अधिक, यहाँ पे मतलब जो आपका जो पात्रता जांच परीक्षा है, हिंदी श्रुति लेखन और टंकन की जांच, उसके आधार पर नहीं की जाएगी। जो मेंस में जो सेकंड एग्जाम में जो सेकंड पेपर होगा उसके हिसाब से किया जाएगा। अभ्यर्थियों, हाँ यहाँ पे देख लीजिए, अभ्यर्थियों का न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता, यही वाला मैं बात कर रहा था, तो देख लेते हैं यहाँ पे अभ्यर्थियों का दिनांक एक एक दो हज़ार बीस अथवा इसके पूर्व इंटरमीडिएट टेन प्लस टू परीक्षा का समकक्ष परीक्षा में उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। इसके अतिरिक्त अभ्यर्थी को दिनांक एक एक दो हज़ार बीस अथवा इसके पूर्व कंप्यूटर संचालन में सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से डिप्लोमा प्रमाण पत्र धारक होना अनिवार्य है। यहाँ पे एक चीज़ और लगा दिया कि इसके अतिरिक्त अभ्यर्थी को दिनांक एक एक दो हज़ार बीस अथवा इसके पूर्व कंप्यूटर संचालन में सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से डिप्लोमा प्रमाण पत्र यहाँ धारक होना अनिवार्य कर दिया है। मतलब एक तरह से कहा जा रहा है कि आपके पास डिप्लोमा प्रमाण पत्र होना चाहिए है। इसका मतलब ये आप ये नहीं इसमें बोला जा रहा है कि आप कितना भी कंप्यूटर के ज्ञाता हैं वो काम नहीं करेगा, जबकि आपको ज-, आपको प्रमाण पत्र रहना होगा। यहाँ पे तो नोटिफिकेशन पढ़ के आदमी जो भी नॉर्मल है वो यही समझेगा और यही यहाँ पे कहा जा रहा है। तो ये आप लोग देख लीजिएगा शैक्षणिक योग्यता। और अभ्यर्थियों की उम्र जो है वो मिनिमम न्यूनतम अठारह वर्ष और अधिकतम पच्चीस वर्ष होना चाहिए, और ये जनरल के लिए। और पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए न्यूनतम अठारह और अधिकतम सत्ताईस वर्ष होना चाहिए। और उसी तरह क्रमशः महिलाओं वगैरह को इसमें छूट दिया गया है, और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति लोगों को लिए, के लिए भी इसमें छूट दिया गया है। तो यहाँ पे टोटल सीट, सीट का बात करें तो टोटल एक सौ तैंतीस सीट है। यहाँ पे देख लीजिए टोटल एक सौ सैंतीस सीट है, ए, सॉरी एक सौ तैंतीस सीट है। उसी तरह में महिलाओं को भी पैंतीस परसेंट आरक्षण देके क्रमशः इसमें भी टोटल महिलाओं के लिए इकतालीस सीट रिजर्व रखा गया है एक सौ तैंतीस में। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी ये मौका मिला है, जो भी कोर्स किए होंगे, जो भी टंकन वगैरह करते होंगे, श्रुति लेख करते होंगे, उनके लिए बहुत ही ये अच्छा जॉब का ऑफर है, क्योंकि इसमें वेतनमान भी बहुत अच्छा दिया गया है दोस्तों। और अगर फीस का बात करें तो यहाँ पे देख लें, अत्यंत पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, अनारक्षित सामान्य वर्ग के पुरुष एवं महिला अभ्यर्थियों के लिए ऑनलाइन आवेदन पत्र का मूल्य सात सौ और अन्य के लिए चार सौ रुपया यहाँ पे रखा गया है। तो सात सौ और चार सौ रुपये आप लोग देख लीजिएंगे। और फॉर्म जब फिलअप करना होगा तो चार तारीख से होगा। यहाँ पे इस वेबसाइट पे जाके आप लोग लिंक एक्टिवेट हो जाएगा, वहाँ से आप लोग फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो ये था सारा डिटेल, और यही डिटेल देने के लिए मैं आप लोगों को ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, ताकि आप लोग अपने हिसाब से इस फॉर्म को अगर फिलअप करना चाहें तो कर दें और अपने सुविधा हिसाब से आप लोग देख लें कि क्या करना है। और इसका नोटिफिकेशन आप लोग एक बार खुद से डाउनलोड करके देख लेंगे। मैंने वेबसाइट बता दिया, वहाँ पे अपलोड कर दिया गया है, वहाँ से आप लोग जाकर अपना नोटिफिकेशन डाउनलोड करके एक बार पढ़ लें और उसके बाद आप लोग फॉर्म फिलअप कर दें ज़रूर। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।